नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। इस वक्त हम हरियाणा विधानसभा चुनाव के जो प्रचार के विभिन्न रंग हैं वो आप तक पहुंचा रहे हैं। हम इस समय हैं रेवाड़ी विधानसभा क्षेत्र में और मेरे साथ हैं कांग्रेस प्रत्याशी और वर्तमान में विधायक चिरंजीव जी। चिरंजीव जी, आप बिल्कुल देसी अंदाज में प्रचार कर रहे हैं। जो आपने
देखिए देखिए मैं किसान का बेटा हूँ और एक फौजी का बेटा हूँ और हम लोग हमारी ज़मीन के साथ जुड़े हुए हैं और मुझे बड़ा अच्छा लगता है। अपने गांव के अंदर भी मैं ट्रैक्टर चलाता रहता हूं और आज जिस तरह से मेरे बुज़ुर्गों ने आज यहाँ स्वागत किया है और इनके अनुरोध के ऊपर आज एक बार फिर ट्रैक्टर चलाने का मौका मिल रहा है।
और आपने क्योंकि किसान की बात करी, जवान की बात करी, तो यही दोनों तो मुद्दे हैं इस बार चुनाव में।
देखिए, मुद्दे नहीं है ये, आज ये सबसे बड़ी समस्या है दोनों। हमारे किसानों को समय के ऊपर डी ए पी नहीं मिलता, बीज नहीं मिलती, खाद नहीं मिलती, लंबी लंबी लाइनों में लगे रहते हैं, उनकी फसल का सही उनको मालिकाना हक नहीं मिलता है, समय पे उठाव नहीं होता है। जवानों के लिए अग्निवीर योजना जो ये लेके आए हैं, सबसे ज़्यादा फौज में अगर कोई जाता है तो हमारे इस इलाके से जाता है। तो आज बहुत नाराज़गी युवाओं में भी है, हमारे बुज़ुर्गों में भी है और किसानों के अंदर भी सरकार के प्रति बहुत नाराज़गी है।
जी, आज राहुल गांधी जी ने मुद्दा उठाया है और कहा है कि हरियाणा में डंकी रूट लेना पड़ रहा है राज्य के युवाओं को।
ये तो सच्चाई है, आज इसको कौन झुटला सकता है। आज डंकी रूट लेना पड़ता है, नशे की चपेट में आ चुका है आज पूरा हरियाणा। हम ये लगातार देख रहे हैं कि किस तरह से हमारा जो युवा है वो नशे की तरफ जा रहा है। वो इसीलिए जा रहा है क्योंकि उनके पास काम नहीं है। जब युवाओं के पास काम नहीं होगा तो वो क्या करेंगे, इस तरफ ही जाएंगे।
जी, आप पाँच साल विधायक रहे, अब विपक्ष में रहे, अब जैसा कि हवा चल रही है कि कांग्रेस की सरकार आ रही है, अगला टर्म मिलता है तो ऐसे कौन से काम रह गए हैं जिनको प्राथमिकता के आधार पर करना चाहेंगे?
सबसे बड़ी मेरी प्राथमिकता रहेगी हमारे युवाओं को रोजगार दिलाना, यहाँ पर मेडिकल कॉलेज लेके आना, हमारे किसानों की जो समस्या है उसके ऊपर हम काम करें, क्योंकि मैं देखता हूँ लगातार हमारे किसानों को समय के ऊपर बीज नहीं मिलता, उनका उठाव नहीं होता मंडी से, इनके ऊपर हम काम करेंगे। और आज जो शहर की बदहाल हालत है उसके ऊपर हम लोग आने वाले समय के अंदर काम करेंगे ताकि सब लोगों को समान रूप से विकास हो सके।
जी, और कांग्रेस बीजेपी कह रही है कि कांग्रेस में एक अनार सौ बीमार वाली बात है, क्योंकि यहाँ पर लोग सी एम के लिए लड़ रहे हैं। आपको क्या लगता है?
देखिए, एक सच्चाई यह है कि बीजेपी के अंदर लड़ाई है। अनिल विज जी अलग बोलते हैं कि मेरे को मुख्यमंत्री बनना है, इंद्रजीत जी खुद अलग बोलते हैं कि मुझे बनना है, और इनकी अपनी लड़ाई है। इनके जब खुद अमित शाह जी ने कह दिया है कि इनके सी एम का चेहरा नायब सैनी हो गया, पर आज इस बात को समझ चुके हैं ये सत्ता से जा रहे हैं, तो इस वजह से आज आपको विरोध के स्वर इनमें सुनाई देते हैं।
जी, एक और आ, रिपोर्ट आई है कि राहुल गांधी को थोड़ा साइडलाइन कर रखा है हरियाणा चुनाव के प्रचार से, ताकि जो हरियाणा का चुनाव है वो मोदी वर्सेस राहुल ना हो जाए।
नहीं, राहुल जी आ रहे हैं हमारे प्रचार के अंदर। अभी तक मोदी जी कहाँ आए हैं प्रचार में? एक ही जगह तो आए हैं। अभी चुनाव चल रहा है और हम अपने आप में कांग्रेस पार्टी इतनी सक्षम है, अभी तो हमारी सेना इतनी मजबूत है, हमारे जब सेनापति आएंगे मैदान में तो बीजेपी आपको भागती हुई नजर आएगी।
जी, और आज nayab singh saini की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, nayab singh saini की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, कांग्रेस को दलित विरोधी बताया है, कहा है कि शैलजा जी को साइडलाइन कर दिया।
कल शैलजा जी का उसके ऊपर जवाब आ गया कि वो कांग्रेस पार्टी में है, कांग्रेस पार्टी में रहेंगी, शैलजा जी हमारी नेता हैं। और आज भाजपा पूरी तरह से घबरा रही है क्योंकि कांग्रेस पार्टी भारी बहुमत के साथ सत्ता के अंदर वापसी कर रही है।
जी, हरियाणा में अभी तक प्रचार में पाकिस्तान का नाम नहीं आया था, लेकिन कल गृह मंत्री जी ने पाकिस्तान का नाम भी ले दिया। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी की रैली में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे।
ये ये इनका डर बोल रहा है, ये इनका डर बोल रहा है कि जिस तरह से ये इनकी हार है, ये इनकी बौखलाहट है। आने वाले समय में आप देखिएगा कि सब चीज़ों को लेके आएंगे, धर्म की राजनीति करेंगे, पर इनको जवाब हरियाणा की जनता देगी, देश की जनता देगी।
जी जी
जैसे लोकसभा में जवाब दिया था, इसी तरह से विधानसभा में जवाब देने का काम करेंगे।
जी, आपके विपक्ष में जो आए हैं वो दूसरे जगह से आ गए हैं, क्या कहना उनके बारे में?
ये साफ पता चलता है कि उनकी हार कोसली में भी होनी थी, यहाँ जाकर वो ज्यादा मतों से हारेंगे।
जी, और इस बार मुकाबला सिर्फ आपका बीजेपी से नहीं है, एक और व्यक्ति दिल्ली से आए हैं जो कि हरियाणा का लाल खुद को बता रहे हैं, वो भी बड़े जोर शोर से प्रचार कर रहे हैं, क्या लगता है?
कौन आए दिल्ली?
दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री भी आए हैं, वो कह रहे हैं कि मैं हरियाणा का लाल हूं।
वो उनसे पहले तो ये पूछना पड़ेगा कि हमें दिल्ली हमारे हक का पानी कब देगा। पंजाब में उनकी सरकार है, पंजाब हमारे हमारे हक का पानी कब देगा, ये बात उनसे पूछनी चाहिए कि आप लोग हरियाणा में आ रहे हो हमारी वोट के लिए, आपको वोट नहीं, आपको वोट की चोट से यहाँ बाहर भगाने का काम हमारी यहाँ की जनता करेगी।
जी, आपने लंबे समय अपने पिताजी के लिए भी काम किया और हरियाणा में जिस तरीके से चाहे वो दुष्यंत चौटाला की पार्टी हो, उनका चंद्रशेखर आजाद की पार्टी के साथ गठबंधन हुआ है और भी तमाम दल मैदान में है, क्या कैसा भविष्य लगता है?
कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, हरियाणा एक तरफा कांग्रेस पार्टी जीतने जा रही है।
अभी तीन महीने पहले जो मैच है वो बराबरी पर छूटा था, अब कांग्रेस इस समय कितना आगे है?
कांग्रेस पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाएगी। आने वाले समय के अंदर आप देखेंगे जिस तरह से हमने दस में से हमारी एक भी सीट नहीं थी, अब की बार हमने दस में से पांच सीटें जीती और बहुत सीटें ऐसी है जो बहुत कम मार्जिन से हम हार गए। आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाएगी।
जी, तो क्या रेवाड़ी आठ तारीख के बाद चिरंजीव को एक मंत्री के रूप में देखेगा?
ये तो पार्टी हाईकमांड फैसला करेगी, पर दक्षिण हरियाणा के अंदर हम ताकत लेके आएंगे, विकास लेकर आएंगे।
जी, बहुत धन्यवाद आपका चिरंजीव जी। तो उन्होंने बताया कि चुनाव में इनके मुद्दे क्या हैं और विश्वास जताया है प्रचंड जीत का। खैर परिणाम आठ तारीख को आएगा। फिलहाल इस रिपोर्ट पे इतना ही। कैमरामैन राम महाजन के साथ मैं नीरज कुमार दुबे, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क के लिए रेवाड़ी विधानसभा क्षेत्र से।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।